नमस्कार शिक्षार्थियों, शोध पद्धतियाँ और सांख्यिकी की व्याख्यान श्रृंखला में आपका पुनः स्वागत है। इस व्याख्यान में हम बात करेंगे शोध विधियों के बारे में। इसके प्रथम भाग में हमने शोध का अर्थ जाना, उसकी परिभाषा, उद्देश्य, उसके महत्व को जाना। इसके दूसरे और इस भाग में हम शोध विधियों के बारे में चर्चा करेंगे। शोध के कई प्रकार होते हैं, कई विधियों के माध्यम से हम शोध कर सकते हैं। सबसे पहली है ऐतिहासिक शोध विधि। ऐतिहासिक शोध विधि को हम हिस्टोरिकल रिसर्च स्टडी भी कहते हैं। जैसे नाम से ही आपको पता चल रहा है कि इस विधि में भविष्य को समझने के लिए हम पुराने समय में या भूतकाल से संबंधित समस्याओं का विश्लेषण करते हैं। इसका मतलब है जो चीज़ पहले घट चुकी है अतीत में, उसका हम अध्ययन करते हैं और उसके आधार पर हम वर्तमान के लिए या भविष्य के लिए कोई निष्कर्ष निकालते हैं। इसका संबंध ऐतिहासिक समस्याओं के वैज्ञानिक विश्लेषण से है और इसमें हम भूतकाल के संबंध में उनकी समस्याओं का अध्ययन करते हैं और उसका संबंध वर्तमान या भविष्य से होता है या उसके आधार पर जो हम रिज़ल्ट निकालते हैं उसका हम उसको हम भविष्य और वर्तमान से उसका संबंध हम निकालते हैं। इसके द्वारा अतीत की सूचनाओं एवं सूचना सूत्रों के संबंध में प्रमाणों की वैधता का सावधानीपूर्वक परीक्षण किया जाता है और परीक्षण किए गए प्रमाणों की सावधानीपूर्वक व्याख्या की जाती है। मतलब पुरानी सूचनाओं को हम इकट्ठा करते हैं, उसका प्रामाणिक अध्ययन करते हैं, उनका परीक्षण करते हैं और उसके आधार पर हम उनकी व्याख्या करते हैं। या सरल शब्दों में कहें तो ऐतिहासिक शोध अतीत की घटनाओं, विकास क्रमों का वैज्ञानिक अध्ययन है और इसके अंतर्गत उन बातों या नियमों की खोज की जाती है जिन्होंने वर्तमान को एक विशेष रूप प्रदान किया गया हो। इसमें वो सारी स्टडीज़, वो सारे अध्ययन आते हैं जो अतीत से जुड़े हुए हैं। इसका महत्व है जैसे किसी शोध समस्या का अध्ययन अतीत की घटनाओं के आधार पर अगर हम करें तो इससे यह पता चलता है कि उस जिस पर्टिकुलर विषय पे हम शोध कर रहे हैं या जिस समस्या को हमने चुना है अपने शोध विषय के रूप में, वह किस प्रकार घटी और क्यों घटी, उसका विश्लेषण हम करते हैं। तो वर्तमान का अतीत के आधार पर अध्ययन हम कर, कर पाते हैं, हमें ज्ञान मिलता है प्रेजेंट सिचुएशन का, हम पास्ट से रिलेशन निकालते हैं और उसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। उसके आधार पर हम सामाजिक मूल्यों और जो अभिवृत्तियाँ होती हैं, एटीट्यूड्स होते हैं या व्यवहारिक प्रतिमान जो होते हैं, इनका अध्ययन करके इससे संबंधित समस्याओं के उद्गम और विकास के बारे में जान सकते हैं। और जो सामाजिक परिवर्तन या सांस्कृतिक परिवर्तन, जैसे आपने देखा कि समय के साथ बहुत बदलाव आते हैं, तो उन परिवर्तनों का हम जब अध्ययन करते हैं तो हम अतीत की घटनाओं का अध्ययन करते हैं और उसके संबंध में हम वर्तमान में उसका निष्कर्ष निकालते हैं।
अतीत के प्रभाव का मूल्यांकन करते हैं। जो अतीत में घटनाएँ घट चुकी हैं, उनका वर्तमान या भविष्य पे क्या प्रभाव है, उसका हम अध्ययन कर सकते हैं और इसकी बहुत व्यवहारिक उपयोगिता है। जैसे अगर हमें कोई नई योजना बनानी है तो हम पहले उसका अगर पास्ट में वो उसके रिलेशन में कोई घटना घट चुकी है तो हम उसका अध्ययन कर सकते हैं और उसके आधार पर हम अपनी जो अभी की योजना है उसमें अगर कोई त्रुटि हो, अगर कोई इसमें कमी हो, उसको सुधार सकते हैं और उसको अधिक प्रभावी ढंग से लागू कर सकते हैं। कई सीमाएँ भी हैं, कई सारे लिमिटेशंस हैं इसके। सबसे पहला और सबसे इम्पोर्टेंट है कि अगर हम कोई ऐतिहासिक शोध करना चाहते हैं, इस विधि को हम अपनाना चाहते हैं तो कई बार तथ्य अनुपलब्ध होते हैं या वो ऐसे बिखरे होते हैं कि उनको इकट्ठा नहीं किया जा सकता। तो इसमें अगर हमें कोई शोध समस्या ली है जो भूतकाल से संबंधित है तो हो सकता है उसके संबंधित जो साक्ष्य हैं, उसके तथ्य हैं, वो एक स्थान पे प्राप्त ना हो। तो इसके लिए शोधकर्ता को कई सारे पुस्तकालय, कई संस्थानों से संदर्भ लेना होता है और कई बार क्या होता है कि इतनी पुरानी पुस्तकें या इतने पुराने अभिलेख उपलब्ध नहीं होते या ख़राब हो गए होते हैं या फिर खो जाते हैं तो आंशिक रूप से नष्ट हो जाते हैं तो उससे क्या होता है, जानकारी अधूरी रह जाती है। तो इस, ये समस्या का सामना करना पड़ सकता है। कई बार जब हम कोई लाइब्रेरी विज़िट करते हैं, किसी संस्थान में हम जाते हैं अपने शोध समस्या से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए तो कई बार उस संस्थान में वो जो प्रलेख होते हैं वो क्रम में नहीं होते, बिखरे हुए होते हैं, स्कैटर्ड होते हैं और त्रुटिपूर्ण उनका रखरखाव होता है तो इस वजह से भी उनको इकट्ठा करने में दिक्कत होती है। तथ्यों की वस्तुनिष्ठा पे प्रश्न हो सकता है कि ये तथ्य सही हैं भी या नहीं भी। आपने इसको आप इस तरह से जोड़ सकते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि कोई अगर हम कोई फ़िल्म ले लें जिसमें किसी पुरानी घटना से रिलेटेड कोई बात का व्याख्या की व्याख्या की गई है या उसको दिखाया गया है तो आपने देखा होगा उसमें कई सारे लोगों को ऑब्जेक्शन हो जाता है। तो उसमें क्या होता है कि पहले पूरे तथ्यों को इकट्ठा करना पड़ता है, उसमें उस तथ्य की वस्तुनिष्ठा निष्ठता पे सवाल उठाए जाते हैं कि जो आपने दिखाया है या जो आपने इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करी है वो आपने कौन से रिलायबल सोर्स से कलेक्ट करी है तो ये समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। और इन, इसका जो तथ्य होते हैं उनका उपयोग भी बहुत सीमित होता है। इसका प्रयोग उन्हीं समस्याओं के अध्ययन में किया जा सकता है जिसमें ऐतिहासिक पृष्ठभूमि से संबंधित कोई प्रलेख उपलब्ध हो या पांडुलिपियाँ या आंकड़े उपलब्ध हों। हम किसी ऐसी समस्या का चयन नहीं कर सकते इसमें या उसमें हमें दिक्कत हो सकती है जिसके लिए कोई तथ्य उपलब्ध ही नहीं है। अगर तथ्य ही उपलब्ध नहीं होंगे तो हम जानकारी कहाँ से इकट्ठा करेंगे? तो ये एक सीमा है ऐतिहासिक ऐतिहासिक शोध की।
दूसरा है वर्णनात्मक शोध विधि, या इसको हम डिस्क्रिप्टिव रिसर्च स्टडी भी कहते हैं। इसमें हम वर्तमान परिस्थितियों और विश्वासों, विचारधाराओं, अभिवृत्तियों का अध्ययन करते हैं, उनका विश्लेषण करते हैं और उसके आधार पर निष्कर्ष निकालते हैं। जैसे ऐतिहासिक शोध विधि में हम भूतकाल से संबंधित समस्याओं का चयन करते हैं, इसमें हम वर्तमान दशाओं का, क्रियाओं का, स्थितियों का अध्ययन करते हैं। इसमें सिर्फ समस्या से संबंधित तथ्य ही इकट्ठे नहीं करने होते, बल्कि कई सारे जो चर होते हैं, जिनको हम वेरिएबल्स कहते हैं, उनका भी हम आपस में संबंध ढूँढने का प्रयास करते हैं। वेरिएबल्स के बारे में आप ज़्यादा जानकारी आने वाले व्याख्यानों में प्राप्त करेंगे। वेरिएबल्स वो होते हैं जो, जिनका प्रभाव हमारे प्रतिदर्श पे या हमारी शोध समस्या पे पड़ता है और उनका प्रभाव हम देखते हैं। इसको डिस्क्रिप्टिव रिसर्च को या वर्णनात्मक शोध विधि को हम कई सारे भागों में वर्गीकृत कर सकते हैं। पहला है सर्वेक्षण अध्ययन, जिसको हम सर्वे स्टडीज़ भी कह सकते हैं। सर्वे स्टडीज़ वो होती हैं, जैसे नाम से ही पता लग रहा है, जिसमें हम सर्वेक्षण करते हैं। सर्वेक्षण के मा, मा, माध्यम से हम सूचनाएँ एकत्र करते हैं, उनके माध्यम से हम सूचनाएँ प्राप्त करने का प्रयास करते हैं, जिसमें जिसके आधार पर हम वर्तमान स्तर का निर्धारण करते हैं, जो हमने वर्तमान स्तर देखा है और जो मान्य स्तर है, जो वैलिड स्टेटस है, उसकी तुलना करते हैं। जैसे इसका उदाहरण आप लें, जैसे मान लीजिए हम कुपोषण के बारे में अध्ययन कर रहे हैं, उसका हमने कोई सर्वेक्षण करके, जो सर्वे स्टडी करके कुपोषण का स्तर देखा पाँच साल तक के बच्चों में, और हम उसको रेफरेंस से उसकी तुलना करते हैं। रेफरेंस होता है जो स्टैंडर्ड दिए हुए हैं कि इस आधार पर बच्चों का स्वास्थ्य होना चाहिए, कि उससे हम निष्कर्ष निकालते हैं कि प्रेजेंट सिचुएशन क्या है और मानक से ये या जो उसका मान्य स्तर है उससे ये कितना डिफरेंट है। और वर्तमान स्तर का विकास करना और उसे प्राप्त करना, ये भी इसका एक उद्देश्य है। ये कई प्रकार का हो सकता है, जैसे हम कार्य का विश्लेषण कर सकते हैं, किसी की कार्य पद्धति के बारे में जान सकते हैं, कोई डॉक्यूमेंट्री वो कर सकते हैं, अध्ययन कर सकते हैं, जनमत सर्वेक्षण या पोल जो होते हैं वो इसके आधार पर हम उसका अध्ययन कर सकते हैं, या कम्युनिटी स्टडीज़, जैसे अभी मैंने कुपोषण का आपको उदाहरण दिया कि कम्युनिटी स्टडीज़ भी सर्वेक्षण के माध्यम से की जा सकती है। दूसरा है इसमें अंतर संबंधों का अध्ययन, यानी कि इंटर रिलेशनशिप का अध्ययन, दो लोगों के बीच में किस तरह का संबंध हो सकता है। इसमें सिर्फ वर्तमान स्थिति का ही सर्वेक्षण नहीं होता, बल्कि उन तत्वों को भी ढूँढने का प्रयास किया जाता है जो समस्या से संबंधित होती हैं, कि किसका प्रभाव, जिसका प्रभाव उस पर पड़ता है। इसमें कई प्रकार के होते हैं इंटर रिलेशनशिप स्टडी। जो पहली होती है वो है केस स्टडी, या इसको व्यक्ति अध्ययन भी कहते हैं। इसमें हम किसी एक विशिष्ट व्यक्ति, परिवार समूह, सामाजिक संस्था है, समुदाय का अध्ययन करते हैं। जैसे हम समुदाय में समुदाय में जाएँ और हम केस स्टडी करें सिर्फ दो से पाँच साल तक के बच्चों का, तो वो हमारा एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट है। या किसी एक पे हम स्टडी करें तो उसको हम केस स्टडी कर सकते हैं। दूसरा है कंपैरेटिव स्टडी। इसमें किसी समस्या के समाधान को उसके कारक संबंधों के आधार पर ढूंढा जाता है। जैसे हम किसी समस्या का चयन करते हैं, जैसे कुपोषण की समस्या का हमने चयन किया, हम कारक संबंध का अध्ययन करेंगे। जैसे छोटे बच्चे कुपोषित हैं तो इसका रीज़न क्या हो सकता है? इसका रीज़न ये हो सकता है कि माता द्वारा उचित स्तनपान नहीं कराया गया हो, या फिर उसका रीज़न ये हो सकता है कि जब <clears throat> बच्चा छः महीने का हुआ तो उसको उचित पूरक आहार नहीं मिला हो, या इसका एक रीज़न ये हो सकता है कि बच्चे की जो आहार संबंधी आदतें हैं वो अच्छे से विकसित ना हो, ख़राब हो, और भी कई सारे रीज़न हो सकते हैं। तो ये कारक संबंधों का अध्ययन किया जाता है और ये जानने का प्रयास किया जाता है कि जो वो पर्टिकुलर समस्या है, घटना, स्थिति है, वो किस प्रकार आपस में कारक उससे संबंधित है। फिर है कोरिलेशनल स्टडीज़। इसमें दो या दो से अधिक चरों या घटनाओं या वस्तुओं का पारंपरिक संबंध के अध्ययन से संबंधित है। या जैसे इसमें उदाहरण लीजिए कि शोधकर्ता बालक के पोषण और शारीरिक विकास का अध्ययन करना चाहता है कि वह जानना चाहता है कि बच्चे का पोषण उसके शारीरिक विकास को किस प्रकार प्रभावित करता है। तो दो जो ये वेरिएबल्स हैं, इनके, इसके संबंध का अध्ययन कोरिलेशनल स्टडी कहलाता है। फिर है विकासात्मक अध्ययन। विकासात्मक अध्ययन को हम डेवलपमेंट स्टडीज़ भी कहते हैं, जिसका जिसमें वर्तमान स्थिति एवं पारा, पारस्परिक संबंध के साथ यह भी स्पष्ट किया जाता है कि समय के साथ इसमें क्या परिवर्तन आए हैं। जैसे इससे पूर्व में हमने बताया कि पोषण स्थिति और शारीरिक विकास, इसमें हम समय के साथ इन दोनों का <clears throat> रिलेशन देखते हैं लंबे समय तक। तो इसमें पहला है लॉन्गिट्यूडनल स्टडी। लॉन्गिट्यूडनल स्टडी में इसको इस उदाहरण के तौर पर से समझते हैं कि बालक का पोषण और शारीरिक विकास का अध्ययन एक अंतराल में, जैसे बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह वर्ष की आयु में किया जाता है। जैसे एक ही बालक का अध्ययन हम एक बालक को चुने और उसके पोषण और शारीरिक विकास के बीच में संबंध हम उसके ही बारहवीं वर्ष में जाने, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, एक ही बालक का हम पाँच वर्ष तक अध्ययन करें। दूसरा है cross sectional study. Cross sectional study में आ, समय जो अवधि होती है वो ज़्यादा नहीं होती, बल्कि एक ही समय में हम अलग अलग बालकों का अध्ययन करते हैं। जैसे उस लॉन्गिट्यूडनल स्टडी में हमने एक बालक का उसके अलग अलग एज में अध्ययन किया, इसमें हम कई सारे बालक जो एक बारह वर्ष का हो, तेरह वर्ष का हो, चौदह, पंद्रह, सोलह, उनके बालकों की पोषण और शारीरिक विकास की स्थिति का अध्ययन करते हैं। फिर है ट्रेंड स्टडी। ट्रेंड स्टडी होता है, ये वास्तव में ऐतिहासिक शोध विधि और सर्वेक्षण विधि का मिक्स, मिक्सचर है कि किसी भी पर्टिकुलर चीज़ में पुराने समय से लेकर अब तक क्या परिवर्तन हुए। इससे, इस विधि द्वारा सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक आंकड़े प्राप्त किए जाते हैं और इन आंकड़ों के विश्लेषण द्वारा वर्तमान जो ट्रेंड होता है उनकी व्याख्या और वर्णन किया जाता है। जैसे किसी समस्या के बारे में हम पुराने से लेकर अब तक अध्ययन करें और उसके आधार पर वर्तमान में जो उसका ट्रेंड है, जैसे आहार संबंधी आदतों का अध्ययन कर सकते हैं हम इसमें। हम आज से बीस या तीस साल पहले से या फिर दस साल पहले से हम उसका देखें क्या ट्रेंड रहा बच्चों में खाने की आदतों में और इस टाइम क्या ट्रेंड है और ये सब बालकों के पोषण स्थिति को किस प्रकार प्रभावित करता है, तो ये ट्रेंड स्टडी हो सकती है। फिर है प्रयोगात्मक शोध विधि। ये होती है एक्सपेरिमेंटल स्टडी। एक्सपेरिमेंटल स्टडी मूल रूप से लैब कंडीशंस में करी जाती है, जहाँ पर हम किसी चीज़ को मेजर करते हैं। जैसे इसमें हम कॉज एंड इफ़ेक्ट रिलेशन या कार्य कारण संबंध स्थापित करते हैं कि किसी एक पर्टिकुलर चर का या एक पर्टिकुलर चीज़ का दूसरे पे क्या प्रभाव पड़ता है। ये विधि मूलतः लॉ ऑफ सिंगल वेरिएबल यानी कि एकल चरण, चर के नियम पर आधारित होती है और इसका आधार अंतर की विधि यानी मेथड ऑफ डिफरेंस है। इसका मतलब है कि यदि कोई दो परिस्थितियों में सभी मूल रूप से वह दो परिस्थितियाँ समान हैं और किसी एक वेरिएबल को, इसको हम उदाहरण से भी समझेंगे अभी, किसी एक वेरिएबल को अगर एक परिस्थिति में जोड़ दिया जाता है और दूसरी परिस्थिति में उसे नहीं जोड़ा जाता, तो जो एक वेरिएबल को जिस एक स्थिति में जोड़ा गया है तो अगर उसमें कोई अंतर आता है तो वो उस वेरिएबल की वजह से आता है और उसको हटाने पर वो अंतर नहीं दिखाई पड़ता। तो इस जो इफ़ेक्ट होता है, कॉज एंड इफ़ेक्ट, वो हम एक्सपेरिमेंटल स्टडी से अध्ययन करते हैं। इसमें उदाहरण से समझिए कि जैसे हम किसी पर्टिकुलर मेडिसिन का या कोई खाद्य पदार्थ ही ले लीजिए, उसका हम किसी व्यक्ति के ब्लड कोलेस्ट्रॉल पे अध्ययन करना चाहते हैं, तो हम जो दो ग्रुप लेंगे उसमें, एक होता है प्रयोगात्मक समूह, एक होता है नियंत्रित समूह। प्रयोगात्मक समूह हमारा एक्सपेरिमेंटल ग्रुप कहा जाता है और नियंत्रित समूह हमारा कंट्रोल्ड ग्रुप कहा कहा जाता है। तो <clears throat> जो दोनों समूह में हम सैंपल लेंगे या प्रतिदर्श को चयन का चयन करेंगे, वो दोनों ही सभी परिस्थितियों में समान होंगे। जैसे हम उसमें अपना जो सैंपल सेलेक्ट करें, मान लीजिए सेलेक्ट किया है मैंने तीस से लेकर पैंतालीस तक के पुरुष, जिनका हम बीएमआई लेंगे, यानी कि बॉडी मास इंडेक्स जो नॉर्मल होगा, और उनके जो लाइफस्टाइल होगी वो भी कॉमन होगी। इस, ये सब मैं जो बात कर रही हूँ, ये वेरिएबल्स की बात कर रही हूँ, ये सब कॉमन होंगे। बस और दोनों ही जो सब्जेक्ट होंगे, मैं मैं उनका चयन कर सकती हूँ, उनका ब्लड कोलेस्ट्रॉल हाई है या बॉर्डर लाइन पे है। अब मैं जो पर्टिकुलर खाद्य पदार्थ का उस पर इफ़ेक्ट देखना चाह रही हूँ, मैं दो ग्रुप बनाऊँगी। एक ग्रुप को मैं वो नहीं दूँगी खाद्य पदार्थ, दूसरे ग्रुप को मैं दूँगी। मैंने उसके लिए कोई पर्टिकुलर शेड्यूल बनाया होगा, उसके अकॉर्डिंग मैं उसको दूँगी। तो एक समय सीमा निर्धारित करूँगी और बाकी सब उनका, बाकी खान पान, बाकी फ़िज़िकल एक्टिविटी सब सेम रहेगा। तो जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल में यदि उस समय अंतराल के बाद अंतर आता है तो वो उस पर्टिकुलर खाद्य पदार्थ की वजह से होगा, यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है। तो ये जो स्टडीज़ होती हैं इस तरीके की, ये एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ कही जाती हैं। फिर है गुणात्मक शोध विधि। गुणात्मक शोध विधि मतलब क्वालिटेटिव स्टडीज़। क्वालिटेटिव स्टडीज़ में जो डिफरेंट वेरिएबल्स होते हैं, जो डिफरेंट चर होते हैं, उनको उनके गुणों के आधार पर विश्लेषण किया जाता है। ये जो एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ होती हैं वो क्वांटिटेटिव होती हैं, मतलब मात्रात्मक होती हैं। ये किसी मात्रा को का पता करती हैं। जो गुणात्मक शोध विधियाँ होती हैं ये क्वालिटी बताती हैं। ये मूलतः साहित्य से रिलेटेड जो स्टडीज़ होती हैं, मान लीजिए संगीत से संबंधित हम कोई शोध करना चाह रहे हैं, मान लीजिए पुराने समय में कोई शास्त्रीय संगीत या कोई पर्टिकुलर नृत्य कला होती है, उसके बारे में हम अध्ययन कर, करना चाह रहे हैं कि किस प्रकार वो समय के साथ इवॉल्व हुई या क्या उसमें बदलाव आए या उसका ओरिजिन कहाँ से है, ये सब मान लें अगर हम कहना चाह रहे हैं तो उसमें हम गुणात्मक शोध विधि का इस्तेमाल करते हैं। इसकी विशेषताएँ हैं कि इसका केंद्र बिंदु कोई पर्टिकुलर कंडीशन होती है, कोई विशिष्ट परिस्थिति होती है, किसी संस्था के बारे में अध्ययन कर सकते हैं, कोई समुदाय या मानव समूह हो सकता है। और इसमें हम आंकड़ों का संग्रहण प्राप्तांक या मापन या स्टैटिस्टिकल ऐसे विश्लेषण के स्थान पर हम उसके कारण, व्याख्यान, व्याख्याओं और उसके जो निहित अर्थ होते हैं उस पर बल देते हैं। इसमें हम टूल्स जो यूज़ करते हैं वो व्यक्तिगत अनुभव को ज़्यादा बल देते हैं। जैसे शास्त्रीय संगीत के बारे में मैंने आपसे अभी कहा कि हम इसको ले सकते हैं, तो हम कोई जो पुराने लोग हैं जो उस संगीत से जुड़े हैं, हम उनका इंटरव्यू ले सकते हैं। उस उनके अनुभवों के आधार पर हम अपना डेटा इकट्ठा कर सकते हैं और विश्लेषण उसका कर सकते हैं। इसलिए इस विधि में प्रतिदर्श की संख्या कम होती है।
और इसे मूल रूप से संगठनात्मक संगठनात्मक प्रक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। तो शिक्षार्थियों, आपने इस व्याख्यान में शोध विधियों के बारे में जाना कि किस किस प्रकार की शोध विधियों को आप अपने शोध अध्ययन में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जब समस्या का चयन करेंगे तभी आपको ये पता लगाना होता है कि मैं कौन सी शोध विधि का इस्तेमाल करूँ कि मैं अपने शोध को पूरा कर सकूँ और मैं जो चाह रही हूँ कि उसमें से मैं इस तरह से रिज़ल्ट निकालूँ, वो आपको, आप कर सको उस काम को। तो इस तरह हम शोध विधियों का चयन करते हैं। और इस गुणात्मक शोध विधि में हम मूलतः संगठनात्मक प्रक्रियाओं का अध्ययन करते हैं। तो शिक्षार्थियों, इस व्याख्यान में आपने जाना कि किस किस प्रकार की शोध विधियों का इस्तेमाल आप अपने शोध अध्ययन में कर सकते हैं। और जब आप शोध समस्या का चयन करते हैं तभी आप यह निर्णय लेते हैं कि हम कौन सी शोध विधि का इस्तेमाल उस समस्या के शोध में कर सकते हैं। धन्यवाद।